Hello everyone, welcome to my channel Complexpoint. और आज की इस वीडियो में हम लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो ये क्वेश्चन जो है आपका टेंथ लेवल में देखा जाए तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये एग्जाम में बहुत ही बार पूछा जा चुका है। तो हम लोग क्या करेंगे, इस क्वेश्चन को सॉल्व करके देखेंगे कि कैसे इसका हम लोग बेसिक के थ्रू आसान तरीके से बना सकते हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखो, आपका लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दिया हुआ है, तो हम लोग क्या करेंगे, लेफ्ट हैंड साइड लेके क्वेश्चन को बनाने की कोशिश करेंगे। ठीक है, और इसमें जो भी फार्मूला वगैरह आएगा वो भी मैं आपको बीच बीच में बताते चलाऊंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हम लोग लेफ्ट हैंड साइड से बनाना स्टार्ट करते हैं। ठीक है, तो जो क्वेश्चन है वो लिख लेते हैं, cos theta by one plus sine theta plus one plus sine theta divided by cos theta. ठीक है, तो हम लोग को क्या करना है, दोनों वाले डिनोमिनेटर वाले टर्म को क्या करेंगे हम लोग एलसीएम ले लेंगे। तो एलसीएम ले लेते हैं, तो यहाँ आपका आ जाएगा cos theta one plus sine theta. ठीक है, तो यहाँ पे sine one plus sine theta है, Cos theta नहीं है, तो कॉस स्क्वायर थीटा हो जाएगा ऊपर, प्लस यहाँ पे Cos theta है, यहाँ भी Cos theta है, वन माइनस साइन थीटा नहीं है, तो ऊपर वाले दोनों टर्म में वन प्लस साइन थीटा का होल स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि हम लोग एलसीएम ले रहे हैं, है ना। अब हमारे नेक्स्ट टर्म में क्या हो जाएगा, तो हम इस चीज़ को a प्लस बी का होल स्क्वायर के रूप में लिख सकते हैं ना, और आपको तो पता ही होगा कि a प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, क्या होता है, a square plus b square plus two a b, है ना, यही फार्मूला होता है ना। तो इसी फार्मूला पे हम इस चीज़ को लिखेंगे। ये आ जाएगा आपका कॉस स्क्वायर थीटा प्लस इस चीज़ को हम लोग लिख देंगे a square plus b square मतलब साइन स्क्वायर थीटा। अगर आप वन का स्क्वायर करोगे तो वन ही होगा ना, इसलिए हमने वन लिखा है। ठीक है, a square plus b square plus two a b means two a का तो वन है और बी में साइन हो जाएगा तो साइन थीटा हो जाएगा, टू साइन थीटा। ठीक है, हमारे नीचे वाले टर्म जो भी दिया हुआ है उसको वैसा का वैसा लिख लेते हैं, cos theta one plus sine theta. ठीक है, अब यहाँ पे देखो ये Cos theta और साइन स्क्वायर थीटा, इसका वैल्यू क्या होता है, वन होता है। Cos square theta plus sine square theta equal to one होता है, फॉर्मूला ही है ये। तो हम लोग इसको जगह पे वन लिख लेंगे डायरेक्ट, वन प्लस और ये वन तो है ऑलरेडी है, प्लस टू साइन थीटा, या फिर इन दोनों को हम लोग डायरेक्ट लिख सकते हैं ना, two plus two sine theta. ठीक, तो हमने लिख लिया डिवाइडेड बाय अब ये जो नीचे टर्म है वो लिख लेते हैं cos theta one plus sine theta, ठीक है। अब यहाँ पे टू प्लस टू है तो हम लोग कॉमन ले सकते हैं ना, तो हम लोग इस वाले टर्म में कॉमन लेंगे। अब तो यहाँ से लिखते हैं, देखो यहाँ पे टू कॉमन लेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा टू लेंगे तो ये आ जाएगा टू कॉमन लेंगे तो टू आ गया कॉमन में, और यहाँ पे वन प्लस साइन थीटा हो जाएगा ना, तो ये आ जाएगा वन प्लस साइन थीटा, ठीक है। तो ये हमने लिख लिया है। तो क्या है, नीचे वाला टर्म में जैसा है वैसा लिख लेते हैं, cos theta one plus sine theta. तो यहाँ पे आ जाएगा Cos theta, यहाँ पे Cos theta हो गया और वन प्लस साइन थीटा, ठीक है। तो यहाँ पे इतना लिख लिया। अब देखो ऊपर भी वन प्लस साइन थीटा है और नीचे भी वन प्लस साइन थीटा है, तो दोनों कैंसिल आउट हो सकता है ना। और यहाँ से देखो टू बाय Cos theta है, तो टू बाय Cos theta क्या होता है, तो इसको तो हम लोग टू Sec theta ही तो बोलते हैं ना, जो कि हमारा ये प्रूफ जो करना था वही है ना। तो ये देखो हमने प्रूफ जो है कर दिया। देखा कितना आसान क्वेश्चन था। तो इसी टाइप से हम लोग को जब भी इस टाइप के क्वेश्चन मिले ट्रिग्नोमेट्रिक के, तो बाय फार्मूला या फिर थोड़ा बहुत देख लेना है डिनोमिनेटर को भी, अगर बन जाए तो, ठीक है। तो आई विश कि आपका जो क्वेश्चन है वो डाउट जो है क्लियर हो गया होगा। तो अगर आपको इस टाइप से और भी बहुत सारे क्वेश्चंस होंगे जिसमें आपको डाउट हो रही होगी, तो आप हमारे चैनल पे आके कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ अच्छे कॉन्सेप्ट के साथ। Thank you.